नमस्कार साथियों, मैं kamlesh Choudhary स्वागत करता हूं आपका Bright agro classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, अपन ने पिछली क्लास में पढ़ा था लिमिट और फंक्शन पर जो अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे अपने ओल्ड पेपर्स पर आधारित, उनकी अपन ने चर्चा की थी। I hope आपको सभी को समझ में भी आए होंगे क्वेश्चन। अगर समझ में नहीं आए हो तो आप कॉल या मैसेज करके हमें बता सकते हो। अब आज अपन चर्चा करेंगे दोस्तों मैट्रिक्स पर। किस टॉपिक पर चर्चा करेंगे दोस्तों? मैट्रिक्स पर। आज अपन सभी मैट्रिक्स के महत्वपूर्ण टॉपिकों पर चर्चा करेंगे, जहां से क्वेश्चन पूछता है अपने को। अपने को क्या है, मैट्रिक्स में सबसे ज़्यादा फोकस किस पर करना है? छोटे क्वेश्चनों पर करना है। कौन से क्वेश्चनों पर? बड़ा क्वेश्चन एक ए इनवर्स का आ सकता है, इसके अलावा बड़ा क्वेश्चन एक सिद्ध करने का आ सकता है। बाकी क्वेश्चन क्या आते हैं, छोटे आते हैं, और न्यू टाइप और दो दो नंबर वाले में तो बहुत सारे मैट्रिक्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये मान लो बीस बाईस नंबर की मैट्रिक्स पूछी जाती है। अगर बड़ा क्वेश्चन पूछे तो और भी ज़्यादा का हो जाता है, पर अग, पर अगर बड़ा क्वेश्चन भी ना पूछे ना तो भी अपने बीस बाईस नंबर की मैट्रिक्स पूछी जाती है। अपन आराम से चर्चा करेंगे छोटे से लेकर बड़े क्वेश्चन तक। सभी ने मैट्रिक्स तो पढ़ रखी होगी कि मैट्रिक्स क्या है, मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करना, प्लस करना, माइनस करना, ये तो I hope पढ़ लिए होंगे, क्योंकि ये तो मिड टर्म में भी आ जाते हैं क्वेश्चन और तब भी आपने पढ़ा होगा। पर आज अपन चर्चा करेंगे कि जो क्वेश्चन आते हैं, छोटे क्वेश्चन आते हैं, कहाँ से पूछते हैं, उनको कैसे करना है, बस इसी की चर्चा करेंगे अपन। सबसे पहले अपन बात करते हैं मैट्रिक्स की डेफिनेशन। मैट्रिक्स की डेफिनेशन तो आप सभी को पता ही होगी कि संख्याओं को पंक्तियों व स्तंभों में व्यवस्थित क्रम में आयताकार या वर्गाकार क्रम में दर्शाते हैं, इसको क्या बोलते हैं? मैट्रिक्स बोलते हैं। उसमें संख्याएं होती है, उनको पंक्तियों या स्तंभों में व्यवस्थित क्रम मतलब जो ब्रैकेट होता है उसमें दर्शा देते हैं, उसको मैट्रिक्स बोलते हैं। मैट्रिक्स के टाइप्स भी आप सभी को पता होगा कि पंद्रह सोलह टाइप्स हैं, उनकी डेफिनेशन आप एक बार याद कर लेना। वो कहाँ पूछते हैं आपको? डायरेक्ट मतलब डेफिनेशन में पूछ लेंगे या रिक्त स्थान में पूछ लेंगे, उनमें पूछ लेंगे, या फिर ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछ लेंगे। इन मैट्रिक्स के टाइप्स की और जो डेफिनेशन वगैरह है, इंट्रोडक्शन, इसकी मैंने क्लास डाल रखी है, टाइप्स की अलग से क्लास डाल रखी है। अगर आप टाइप्स को डिटेल से पढ़ना चाहते हो डेफिनेशन और एग्जाम्पल के साथ, तो एक अपने प्लेलिस्ट बनी हुई है bsc agriculture part first sem first के नाम से, उस प्लेलिस्ट पर जाकर आप टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स की क्लास देख सकते हो। इसके बाद में अपन चर्चा करते हैं जो क्वेश्चन बनते हैं, बस उन्हीं की चर्चा करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन क्या बनता है? सबसे पहला क्वेश्चन बनता है, कोई मैट्रिक्स दे दी दो एक तीन, ये मैट्रिक्स दे दी। अब इसमें आपको एक क्वेश्चन तो पूछ सकता है कि इसका ऑर्डर ज्ञात कीजिए। क्या क्वेश्चन पूछेगा दोस्तों? इसका ऑर्डर ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात कीजिए? ऑर्डर। ऑर्डर को और क्या बोल सकते हैं? कोटि। और क्या बोल सकते हैं? क्रम। इस मैट्रिक्स का ऑर्डर ज्ञात कीजिए, कोटि ज्ञात कीजिए, क्रम ज्ञात कीजिए। अगर ये ची-, तीनों चीज़ें आपको पूछे तो तीनों सेम ही होती है। इसमें पूछ रहा है कि इस मैट्रिक्स का क्रम क्या है, इस मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या है। इस मैट्रिक्स का ऑर्डर है पंक्तियों की संख्या मल्टीप्लाई स्तंभों की संख्या। इसमें पंक्तियां कितनी हैं? एक, दो, तीन, तीन पंक्तियां हो गई। स्तंभ कितना हुआ? एक। तो ये कौन से क्रम की मैट्रिक्स हुई? थ्री इंटू वन क्रम की मैट्रिक्स हुई। एक क्वेश्चन क्या पूछ लेता है, मैट्रिक्स का क्रम बताइए। कोई मैट्रिक्स का एग्जाम्पल नहीं दिया हुआ होगा, ओनली उसमें क्रम पूछेगा। तो आपको लिखना है M into N, M into N का ऑप्शन होगा या आपको एम इंटू एन लिखना है, मतलब पंक्तियों की संख्या मल्टीप्लाई स्तंभों की संख्या। ये अपने हो गई ऑर्डर की बात। ऑर्डर का एक और एग्जाम्पल दे देता हूँ, दो दे दिया। अब इसका ऑर्डर क्या है, इसमें पंक्तियों की संख्या भी एक है, स्तंभों की संख्या भी एक है, तो एक इंटू एक क्रम की मैट्रिक्स हो जाएगी। ये आपको समझ में आया होगा। अब ऑर्डर आपको पूछे तो ऑर्डर तो आप बता दोगे, सही। दूसरा क्वेश्चन किस टाइप का पूछता है, कोई मैट्रिक्स दे रखी है, सही, ये मैट्रिक्स दे रखी है, इसमें आपको पूछेगा ए ट्वेल्व अवयव कौन सा है, इसमें ए ट्वेल्व अवयव कौन सा है। तो ये क्या है, ए इलेवन, ये कौन सा है ए ट्वेल्व है, ये कौन सा है A twenty one, A twenty two, तो कौन सा हो जाएगा इसमें ए ट्वेल्व अवयव, ये हो जाएगा टू। इतना समझ में आया। ए ग्यारह, ए बारह, ए तेरह, ए चौदह, आगे जितने भी होंगे ना, ए ग्यारह से स्टार्ट करेंगे आगे ले जाएंगे, ए इक्कीस से स्टार्ट करेंगे आगे ले जाएंगे, ए इकतीस से करेंगे आगे ले जाएंगे। तो ये कौन सा है, ए बारह अवयव है, ए ट्वेल्व अवयव है। ये आपको समझ में आया होगा दोस्तों। अब इसके बाद में चर्चा करते हैं दोस्तों, कोई मैट्रिक्स है दो एक तीन चार एक दो, इसका क्रम भी बता दिया कि ये कौन से क्रम की मैट्रिक्स है, थ्री इंटू टू क्रम की मैट्रिक्स है। कौन से क्रम की मैट्रिक्स है दोस्तों, थ्री इंटू टू क्रम की मैट्रिक्स। अब इसमें पूछ लेगा इसमें <coughs> सॉरी <coughs> कि इसमें अवयवों की संख्या कितनी है, कुल अवयवों की संख्या कितनी है। तो इसमें आपको क्या करना है, थ्री को टू से मल्टीप्लाई कर दो, क्या आ जाएगा सिक्स, सिक्स टोटल अवयव है इसमें। क्या है दोस्तों, टोटल अवयव।
इतना समझ में आया कैसे कि इसमें एक, एक दो तीन चार पाँच छः, छः अवयव हो गए। कभी कभी क्या देता है ऐसा एग्जाम्पल ना दे के ऐसे बोल दे कि फोर इंटू टू क्रम की मैट्रिक्स है, फोर इंटू टू क्रम की क्या है मैट्रिक्स है, इसमें टोटल अवयवों की संख्या कितनी होगी। टोटल अवयवों की संख्या कैसे निकालेंगे, चार को दो से मल्टीप्लाई करेंगे, आठ अवयव टोटल हो जाएंगे। इतना आपको समझ में आया। इसके अलावा एक महत्वपूर्ण चीज बता दूं, जो मैट्रिक्स होती है, जो मैट्रिक्स होती है इसको किससे दर्शाते हैं, जो मैट्रिक्स होती है जैसे ए से दर्शा दिया, बी से दर्शा दिया, तो किससे, अंग्रेजी वर्णमाला के बड़े अक्षरों से या कैपिटल अक्षरों से। किससे, अंग्रेजी वर्णमाला के कैपिटल अक्षरों से, कैपिटल अक्षरों से दर्शा देंगे मैट्रिक्स को। और जो मैट्रिक्स के अवयव होते हैं, अवयव, अवयवों को किससे दर्शाते हैं, प्रत्येक अवयव को ए आई जे से दर्शाते हैं। आई का मतलब क्या हुआ, पंक्तियों की संख्या, जे का मतलब स्तंभों की संख्या। किससे दर्शाते हैं, ए आई जे से। किससे दर्शाते हैं दोस्तों, ए आई जे से दर्शाते हैं। इतना I hope आपको समझ में आया होगा। इसके बाद में अपन चर्चा करते हैं, एक क्वेश्चन आता है मैट्रिक्स को ऐड करना। क्या क्वेश्चन आता है दोस्तों, मैट्रिक्सों को ऐड करने का ऑप्शन आता है। देखो क्वेश्चन क्या पूछता है, two one one two one two one three. अब इसमें आपको क्या पूछ लेगा, ऐड पूछ लेगा। ऐड पूछेगा तो आपको क्या कर देना है, संगत अवयवों को क्या कर देना है, जोड़ देना है। क्या कर देना है, संगत अवयवों को क्या कर देना है, जोड़ देना है। देखिए टू को कैसे मल्टीप्लाई, सॉरी टू को कैसे जोड़ेंगे, वन से, तो क्या हो जाएगा थ्री, यहाँ पर क्या हो जाएगा थ्री, यहाँ पर क्या हो जाएगा टू, और यहाँ पर क्या हो जाएगा फाइव। अगर आपको न्यू टाइप में ये क्वेश्चन पूछे तो आपको डायरेक्ट कर देना है जोड़ के, अगर थ्योरी में पूछे तो आपको क्या करना है, स्टेप बाय स्टेप करना है। अब आपको प्लस वाला समझ में आया होगा दोस्तों, मतलब क्या करना है, संगत अवयवों को क्या कर देना है, जोड़ देना है। अगर यहाँ पर देखो दो एक दो एक, एक तो ये दे दी, एक ये दे दी, दो एक तीन एक दो तीन, ये मैट्रिक्स दे दी, इसको बोले कि जोड़िए आप, तो इन मैट्रिक्सों को अपन नहीं जोड़ सकते। क्यों नहीं जोड़ सकते दोस्तों, क्योंकि इनका ऑर्डर दोनों का क्या नहीं है, समान नहीं है। और जोड़ने और घटाने के लिए दोनों मैट्रिक्सों का ऑर्डर क्या होना चाहिए दोस्तों, समान होना चाहिए। क्या होना चाहिए, समान होना चाहिए। अगर इन दोनों का ऑर्डर समान होता तो अपन इनमें क्या कर सकते थे, ऐड कर सकते थे, दोनों को क्या कर सकते थे, प्लस कर सकते थे, पर ऑर्डर समान नहीं है। इन दोनों का ऑर्डर समान था तो अपन ने क्या कर दिए, संगत अवयवों का क्या कर दिया, ऐड कर दिया या योग कर दिया। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब मान लो आपको माइनस दे दे यहाँ पर, यहाँ पर माइनस दे दे तो वही क्या करना है, संगत अवयवों को घटाना है। दो में से एक को घटा दो एक बच जाएगा, एक में से दो को घटा दो माइनस एक बच जाएगा, एक में से एक घटाया जीरो बच जाएगा, दो में से तीन को घटाओगे माइनस का एक बच जाएगा। ये आपकी क्या बच गई, ए माइनस बी। कभी कभी क्या पूछता है आपको, बी प्लस ए ज्ञात कीजिए। तो बी प्लस ए में क्या करना है, बी को पहले लिखना है, ए को बाद में लिखना है, और फिर आप क्या कर दो, ऐड कर दो। अब अपन ने प्लस की भी बात कर ली, माइनस की भी बात कर ली। अब चलते हैं दोस्तों अपन मल्टीप्लाई पर। किस पर चलते हैं दोस्तों, मल्टीप्लाई पर चलते हैं। मल्टीप्लाई का क्वेश्चन कैसे पूछता है, बहुत सारे स्टूडेंट्स मल्टीप्लाई तो कर लेते हैं पर ऐसे क्वेश्चनों में उनको बहुत सारी दिक्कत आती है। दो एक तीन, एक दो तीन, आपको बीच में कुछ भी नहीं दिया हुआ हो, मल्टीप्लाई का चिन्ह भी नहीं दिया हुआ हो और बराबर में पूछ ले ऐसे, तो आपको क्या कर देना है, बीच में अगर किसी प्रकार का साइन नहीं दिया हुआ है तो वो साइन किसका होगा दोस्तों, वो मल्टीप्लाई का साइन होगा। अब देखिए दोस्तों इसमें क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। मल्टीप्लाई की मैंने क्या बताई थी कि पहली मैट्रिक्स है, इसकी क्या लेंगे, पंक्ति लेंगे। क्या लेंगे दोस्तों, पंक्ति लेंगे, और दूसरी मैट्रिक्स के स्तंभों से क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। फिर पहली मैट्रिक्स में अगर दूसरी पंक्ति है तो दूसरी पंक्ति को लेंगे, फिर दूसरी मैट्रिक्स के स्तंभ से क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर कौन सी पंक्ति है, पहली पंक्ति है, इसमें तो है ही एक ही पंक्ति, तो एक पंक्ति ले ली, और इसका क्या ले लिया, स्तंभ ले लिया, इसमें भी एक ही स्तंभ है, तो क्या कर देना है, दो मल्टीप्लाई वन प्लस, मतलब मैंने क्या कहा था कि एक पंक्ति को मल्टीप्लाई अगर एक स्तंभ से करते हैं तो एक ही जगह लिखते हैं, बीच में चिन्ह किसका होता है, बीच में चिन्ह होता है प्लस का। किसका होता है दोस्तों, प्लस का। अगर बीच में दूसरा स्तंभ भी होता तो स्पेस देके लिखते, पर यहाँ पर क्या है, एक ही स्तंभ है तो एक पंक्ति को एक स्तंभ से मल्टीप्लाई करके एक ही जगह लिखते हैं। ये आप गलती कभी भी मत करना। अब देखिए दोस्तों दो मल्टीप्लाई वन क्या है, दो multiply one plus one multiply two plus three multiply three, जोड़ लीजिए, two plus two plus nine, यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, थर्टीन। ये किसका आ गया, ये इसका आंसर आ गया। ऐसे भी क्वेश्चन आपको पूछते हैं। इससे पहले अपन नेक्स्ट क्वेश्चन लेने से पहले, मल्टीप्लाई का नेक्स्ट क्वेश्चन लेने से पहले अपन क्या करेंगे, चर्चा करेंगे दोस्तों कि जो मल्टीप्लाई अपन करते हैं, गुणा करते हैं अपन, उसके लिए क्या कंडीशन चाहिए अपने को। एक क्वेश्चन आपको न्यू टाइप में पूछा हुआ है पिछली साल ही कि कोई थ्री इंटू फोर क्रम की मैट्रिक्स है ए मैट्रिक्स, और बी मैट्रिक्स क्या है, फोर इंटू थ्री क्रम की मैट्रिक्स। सही, एक तो क्या है थ्री इंटू फोर की, फोर इंटू थ्री की। अब इसमें आपको पूछ रहा है दोस्तों कि इसका आंसर जो मल्टीप्लाई होगा, गुणनफल होगा, किस क्रम का होगा, किस ऑर्डर का होगा। मतलब इसमें पूछ रहा है कि कोई ए मैट्रिक्स है थ्री इंटू फोर क्रम की, बी मैट्रिक्स है फोर इंटू थ्री क्रम की, और इसका गुणनफल किस क्रम का होगा। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या होते हैं, कोई ऐसा क्वेश्चन आ गया उसका मल्टीप्लाई करने बैठ गए। क्या करने बैठ गए, मल्टीप्लाई करने बैठ गए कि ऑर्डर ज्ञात करेंगे कौन से क्रम का होगा। तो भाइयों अगर ऐसा करोगे आप कि मल्टीप्लाई करने बैठ गए और फिर बाद में ऑर्डर ज्ञात करोगे तो एक नंबर के लिए आपने कितनी मिनट गवा दी, दस मिनट का गवा दी। तो आपको क्या करना है दोस्तों, अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाए तो सबसे पहले कंडीशन मैं बता दूँ, अपन गुणा कब करते हैं, अपन प्लस कब करते हैं, प्लस जब करते हैं जब दोनों मैट्रिक्सों का क्या हो, क्रम समान हो, ऑर्डर समान हो, जब दोनों मैट्रिक्सों में क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। पर मल्टीप्लाई कब कर सकते हैं, मल्टीप्लाई जब कर सकते हैं जब दोस्तों कोई ए मैट्रिक्स है इसका एम इंटू एन है, कोई बी मैट्रिक्स है इसका एम इंटू एन है। एम इंटू एन का मतलब समझ गए, पंक्तियों की संख्या इंटू स्तंभों की संख्या, पंक्तियों की संख्या इंटू स्तंभों की संख्या। अब इनमें क्या देखना है, गुणा करने के लिए, गुणा करने के लिए क्या देखना है, इसकी स्तंभों की संख्या इसकी पंक्तियों की संख्या के क्या होनी चाहिए, समान होनी चाहिए। मतलब इसकी पंक्तियों की संख्या, सॉरी स्तंभों की संख्या इसकी पंक्तियों की संख्या के क्या होनी चाहिए, समान होनी चाहिए, तभी अपन क्या कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं। और जो बाकी बच रहा है, जैसे इसकी पंक्तियों की संख्या बच रही है और इसके स्तंभों की संख्या बच रही है, तो ये क्या होगा, ये दोस्तों इसका आंसर होगा। क्या होगा दोस्तों, आंसर होगा। क्या होगा, आंसर होगा। सबसे पहले इसका देखते हैं, इसमें चार इंटू चार है, मतलब इन दोनों में मल्टीप्लाई हो सकता है। सबसे पहले तो क्या देखना है कि दोनों में मल्टीप्लाई हो सकता है कि नहीं हो सकता। हो सकता है, क्योंकि इसकी स्तंभों की संख्या इसकी पंक्तियों की संख्या क्या होनी चाहिए, समान होनी चाहिए। इसके बाद में है थ्री इंटू थ्री बचा, थ्री इंटू थ्री, ये इसका क्या होगा, जो सॉल्यूशन होगा उसका क्या होगा, उस मैट्रिक्स का क्या होगा, क्रम होगा दोस्तों। क्या होगा, मतलब आपको पिछले एग्जाम में क्या लिखना था, थ्री इंटू थ्री लिखना था कि थ्री इंटू थ्री के क्रम की मैट्रिक्स आएगी मल्टीप्लाई करने के बाद में। अब इसमें देख लेते हैं अपन, ये भी तो अपना एग्जाम्पल है ना, वन इंटू थ्री हो गया और इसका थ्री इंटू वन हो गया, मतलब ये दोनों समान है, तभी तो अपने पास क्या हुआ, मल्टीप्लाई हुआ। और अपने आंसर किस में आना चाहिए, वन इंटू वन में, और वन इंटू वन में आया कि नहीं आया आंसर, आया नहीं। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। इसके बाद में अपन ने सीख लिया, मल्टीप्लाई सीख लिया और मल्टीप्लाई की जो गुणधर्म है वो भी सीख लिया कि मल्टीप्लाई कब कर सकते हैं, कौन सा आंसर होता है। बिना मल्टीप्लाई किए अपन पहले आंसर निकाल सकते हैं कि ये आंसर किस क्रम का होगा, सही। इसके बाद में अपन चर्चा करते हैं दोस्तों, और मल्टीप्लाई का भी पूछ सकता है कि आपको इन दोनों मैट्रिक्सों में मल्टीप्लाई हो सकता है कि नहीं हो सकता। तो कैसे ज्ञात करोगे, ए मैट्रिक्स के स्तंभों की संख्या बी मैट्रिक्स की पंक्तियों की संख्या की क्या होनी चाहिए दोस्तों, समान होनी चाहिए। अब इसके बाद में एक और अपन मल्टीप्लाई कर लेते हैं, दो एक तीन, तीन दो एक। इसमें आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। इसमें अपन देख लेते हैं सबसे पहले कि मतलब इनमें मल्टीप्लाई होगा कि नहीं होगा। क्या देखेंगे कि मल्टीप्लाई होगा कि नहीं होगा, होगा तो कौन सा आंसर आएगा, पहले ही देखते हैं। अब देखिए ये कौन से की है, थ्री इंटू वन की, थ्री इंटू वन की है, ये वन इंटू थ्री की है, थ्री इंटू वन और वन इंटू थ्री, मतलब ये दोनों सेम है, मतलब मल्टीप्लाई हो सकता है। और ये क्या बचा फिर थ्री इंटू थ्री, मतलब इसका आंसर किसमें आना चाहिए, थ्री इंटू थ्री में आना चाहिए। मतलब गड़बड़ है अब तो कि थ्री इंटू थ्री का आएगा कि नहीं आएगा, जब तक अपने को सांसें नहीं आएगी चैन की। तो अपने को क्या करना है, अब अपने को क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है और देखते हैं थ्री इंटू थ्री का आता है कि नहीं आता है। मैंने क्या कहा था, पहले की क्या लेंगे, पंक्ति लेंगे और दूसरे के किससे मल्टीप्लाई करेंगे, पहले की पंक्ति ले ली, इस स्तंभ से कर दो, इससे कर दो, इससे कर दो, सही। मैंने क्या कहा था, एक पंक्ति को एक स्तंभ से करके एक जगह लिखते हैं, तो ये एक स्तंभ हो गया, ये एक पंक्ति हो गई, दो इंटू तीन हो गया। अब इसके बाद में है दूसरा स्तंभ लेंगे, पहली पंक्ति दूसरा स्तंभ, दो इंटू दो, तीसरा स्तंभ लेंगे दो इंटू एक, एक इंटू तीन, एक इंटू तीन, एक इंटू दो, एक इंटू एक। अब तीसरी ले लो और सभी स्तंभों से कर दो, तीन इंटू तीन, तीन इंटू दो, तीन इंटू एक। अब आपको एक चीज का और ध्यान रखना है, जैसे अपन मैट्रिक्स को अंदर व्यवस्थित क्रम में दर्शाते हैं तो ब्रैकेट में दर्शाते हैं, ना कि खड़ी लाइनों से दर्शाते हैं, ठीक है। इतना आपको समझ में आया होगा, ये पढ़ने सीख लिया, आगे आप कैलकुलेशन कर लेना इसकी, ठीक है। अब अपना हुआ मल्टीप्लाई लगभग क्या हो गया, अपना कंप्लीट हो गया। एक और चर्चा करते हैं मल्टीप्लाई के टॉपिक पर अपन। कभी कभी क्या देता है, three A plus five B, सही। ए मैट्रिक्स दे दी two one one two, B matrix दे दी वन टू थ्री टू, सही, ये मैट्रिक्स दे दी। आप ऐसा ही एग्जांपल लॉन्ग मतलब जो बड़ी हो थ्री इंटू थ्री क्रम की मैट्रिक्स हो उसका भी लेकर कर सकते हो। मैं शॉर्ट में बता रहा हूँ क्योंकि ऐसे तो क्लास बहुत लंबी हो जाएगी। तो अपने को क्या करना है, पहले ए मैट्रिक्स को किससे मल्टी, पहले थ्री ए निकालना सीख लो।
कोई ए मैट्रिक्स है एक दो एक तीन, इसका क्या निकालना है, थ्री निकालना है। ये तो ए मैट्रिक्स है, क्या है, ए मैट्रिक्स है, इसका क्या निकालना है, थ्री ए निकालना है। अगर three A four A five A कुछ भी दे दे तो आपको क्या करना है, जो ए के पहले दे रखा है इसको प्रत्येक अवयव से मल्टीप्लाई कर दो, जो मैट्रिक्स का प्रत्येक अवयव है इससे क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो। इसका थ्री ए निकालते हैं, तीन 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 दूनी छः, तीन तिया नौ। आपको क्या करना है, अगर, अ, वहाँ डायरेक्ट न्यू टाइप में पूछ ले तो आपको क्या करना है, सबसे पहले three into one, three into one, three into two, three into three, इसके बाद में लिखना है और इसमें क्या कर देना है, डायरेक्ट लिख देना है। ये आपको समझ में आया होगा। अब इसका थ्री ए निकालो, थ्री ए निकाल लो, थ्री ए प्लस फाइव भी लिख लेते हैं। देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, six three three six plus इसका फाइव भी निकालो, पाँच पंद्रह दस दस, इन दोनों को ऐड कर दो, छः पाँच ग्यारह अट्ठारह तेरह सोलह। ये अपना क्या निकल गया दोस्तों, ये अपना निकल गया three A plus five B. इतना आप सभी को समझ में आया होगा। I hope कि, अ, थ्री ए पूछ लिया, आप आसानी से निकाल सकते हो। ऐसा कोई भी क्वेश्चन आ जाएगा तो निकाल तो लोगे ना। अब एक और क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। वहां पर क्या देता है, थ्री आई दे दिया। अब थ्री आई क्या सिस्टम है, थ्री आई दे दिया तो आई का मतलब मैंने, अ, डेफिनेशन में बता रखा है टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स में, आइडेंटिटी मैट्रिक्स होता है। क्या होता है दोस्तों, आइडेंटिटी मैट्रिक्स या यूनिट मैट्रिक्स या आई इकाई मैट्रिक्स या तत्समकारी मैट्रिक्स बोलते हैं इसको। अब थ्री आई अगर पूछ ले तो आई मैट्रिक्स को किससे मल्टीप्लाई करना है दोस्तों, थ्री से मल्टीप्लाई करना है। वहाँ पर या तो ऑर्डर दिया हुआ होगा आपको, अगर ऑर्डर नहीं दिया हुआ हो, किसी, अ, क्वेश्चन में दिया हुआ हो, उस क्वेश्चन, अ, को जिस क्रम में पूछ रहा है उसी क्रम में लिखना है। जैसे मान लो थ्री इंटू थ्री क्रम में पूछ रहा है इसको, या फिर आपको ऐसे दे दे I three एक थ्री आई, इसका तो मतलब है आई मैट्रिक्स को थ्री से मल्टीप्लाई करो, इसका तो मतलब है आई मैट्रिक्स को थ्री से मल्टीप्लाई करो, इसका मतलब है कि जो आई मैट्रिक्स है उसको थ्री इंटू थ्री क्रम की मैट्रिक्स बनाओ। यहाँ पर थ्री इंटू थ्री की बनाते हैं सबसे पहले, एक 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 zero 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 zero, ये अपन ने क्या बना दी, थ्री इंटू थ्री क्रम की मैट्रिक्स बना दी। अगर इसका थ्री आई निकालें तो थ्री आई की निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन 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 हो जाएगा। इतना आपको समझ में आया होगा दोस्तों।
इसके बाद में अपन चर्चा करते हैं दोस्तों इस क्वेश्चन की। ये क्वेश्चन आपको पूछा हुआ है पिछली एग्जाम में 2021-22 के पेपर में। इसमें क्या है, इसका मतलब होता है बीच में अगर बराबर का चिन्ह दे दिया तो इसको बोलते हैं इक्वल मैट्रिक्स। इनको क्या बोलेंगे, इक्वल मैट्रिक्स, मतलब समान आव्यूह बोलते हैं इनको। समान आव्यूह का मतलब क्या होता है, अगर दो मैट्रिक्स दे रखी है, दोनों समान मैट्रिक्स है, मतलब बीच में इक्वल का चिन्ह दिया हुआ है, मतलब क्या है इसका, इसका मतलब है कि संगत अवयव इनके क्या है, समान है। अब आपको इसमें पूछा था कि ए का मान ज्ञात कीजिए और बी का मान ज्ञात कीजिए, तो सीधा सिंपल सी बात है दोस्तों, इसमें ए है सही, इसमें ए किसके बराबर होगा, मतलब संगत अवयव के बराबर होगा। इसका संगत अवयव क्या है, माइनस एक, तो ए बराबर तो क्या हो गया, माइनस एक, सीधा समान आ गया। और बी बराबर क्या होगा, देखो अब ए प्लस बी है, ए प्लस बी बराबर इसका संगत अवयव क्या है, इधर इसका संगत अवयव हो जाएगा एक हो गया, हो गया दोस्तों। अब इसके बाद में है एक हो गया। अब इसके बाद में देखो ए की जगह क्या लिख दूं, ए की जगह माइनस एक लिख दिया, प्लस बी बराबर एक, सही। अब बी बराबर एक, इधर माइनस का एक है तो इधर प्लस का हो जाएगा, क्या हो गया दो। बी का मान क्या हो जाएगा दोस्तों, बी का मान हो जाएगा दो। क्या हो जाएगा दोस्तों, बी का मान हो जाएगा दो। अब ऐसे अगर कोई भी क्वेश्चन आपको पूछ ले कि ए का मान ज्ञात कीजिए, बी का मान ज्ञात कीजिए, तो आप निकाल सकते हो। कैसे निकाल सकते हो, क्योंकि संगत अवयव क्या होते हैं, समान होते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप कैलकुलेशन करके क्या निकाल सकते हो, ए बी सी कुछ भी दे दे, एक्स वाई जेड, उनका मान निकाल सकते हो। अगर आपको कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आए तो आप इन नंबरों पे मैसेज या कॉल करके बता सकते हो, छियानवे बहत्तर तिरसठ अड़तालीस पैंतालीस। अब इसके बाद में चर्चा करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। वो एक एग्जाम में दो या तीन क्वेश्चन तो पूछते ही हैं उस टाइप के। क्या क्वेश्चन है देखिए दोस्तों, कोई ए मैट्रिक्स दे रखी है एक दो तीन, सही। इसका आपको क्या पूछ रहा है, ए टी पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है, ए टी पूछ रहा है। ए टी का मतलब मैंने बताया था ट्रांसपोज, ट्रांसपोज मतलब परिवर्त। इसका मतलब क्या है, ए मैट्रिक्स का क्या कर दो, ट्रांसपोज कर दो। ट्रांसपोज का मतलब क्या होता है, पंक्तियों को स्तंभों में चेंज कर दो। जो मैट्रिक्स है इसकी पंक्तियों को किसमें चेंज कर दो, स्तंभों में चेंज कर दो। अब ये आपको एक नंबर में पूछेगा, किसमें पूछेगा, एक नंबर में पूछेगा। इसका ए टी पूछ रहा है ना, इस मैट्रिक्स का ए टी, तो क्या करना है, पंक्तियों को स्तंभों में चेंज कर दो। मतलब ये पंक्ति है ना, इसको स्तंभों में कर दो, एक दो तीन कर दिया।
अब इसका पूछे आपको कोई मैट्रिक्स एक और लिख लेता हूँ, दो एक एक दो, इसका आपको क्या पूछे, ये ए मैट्रिक्स दे रखी है, इसका आपको क्या पूछ रहा है, ए टी पूछ रहा है, या ए डैश भी दे सकता है कभी कभी, क्या दे सकता है, ए डैश भी दे सकता है। तो आपको क्या कर देना, इस पंक्ति को इस स्तंभ में कर दो, दो एक एक दो, सही, इसको इस स्तंभ में कर दिया और इसको इस स्तंभ में कर दिया। ए टी का मतलब सीधा सा यही है कि जो ए मैट्रिक्स दे रखी है इसके पंक्तियों को किसमें चेंज कर दो, स्तंभों में चेंज कर दो। I hope आपको समझ में आया होगा। इसके बाद में चर्चा करते हैं दोस्तों, कभी कभी क्या दे देता है देखो, मतलब ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट अगर समझ में आ जाएंगे तो मैट्रिक्स में कोई आपको दिक्कत नहीं आएगी। ए ए टी क्या है, ए ए टी दे दिया मान लो आपको। ए ए टी का मतलब क्या है, कोई ए मैट्रिक्स है, ए मैट्रिक्स दी हुई होगी दो एक एक दो, सही। पहले तो ये लिख दो, मतलब इसमें है कि ए मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करो, ए मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करो ए टी से। ए मैट्रिक्स दे दी और ए मैट्रिक्स को किससे मल्टीप्लाई करो, ए टी से। आपको डायरेक्ट ये दे देता है, आप कंफ्यूजन हो जाते हो कैसे। अब इसमें तो करना तो क्या था, ए मैट्रिक्स को कैसे मल्टीप्लाई करना था, ए टी से। बहुत सारे स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को छोड़ ही आते हैं। तो आपको क्या करना है, ए मैट्रिक्स तो हो गई और ए टी, मतलब इसका पहले क्या निकालना, ए टी निकालना है। इसका ए टी निकालोगे तो दो एक, मतलब पंक्तियों को किसमें चेंज करना है, स्तंभों में, एक दो, और ये मल्टीप्लाई करके जो आंसर आएगा वो क्या होगा, ए ए टी होगा। I hope इतना आपको सभी को समझ में आया होगा। दोस्तों अब अपन चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको किस टाइप का पूछता है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है ए स्क्वायर का। किसका पूछता है, ए स्क्वायर का। ए स्क्वायर में आपको कुछ भी नहीं करना, जो मैट्रिक्स ए मैट्रिक्स दी हुई होगी, ए मैट्रिक्स दी हुई होगी दो एक एक दो, किसी भी क्रम की हो सकती है ये। आपको क्या करना है, इसका ए स्क्वायर निकालना है ना, तो इसी मैट्रिक्स को ए मैट्रिक्स को ए से मल्टीप्लाई कर दो, दो एक एक दो, दो एक एक दो, मतलब इसी मैट्रिक्स को इसी से मल्टीप्लाई कर दोगे तो क्या आ जाएगा, ए स्क्वायर आ जाएगा। क्या आ जाएगा दोस्तों, ए स्क्वायर आ जाएगा। डिटेल से मैंने पहले क्लास में बता रखा है, उस प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। और आपको क्या कर देना है, एक बार शॉर्टली मैं समझा देता हूँ कि आपको क्या करना है। अगर ए मैट्रिक्स हुई है, ए स्क्वायर निकालना है तो ए को किससे मल्टीप्लाई करोगे, ए से मल्टीप्लाई करोगे। इसके बाद में आपको पूछे ए क्यूब, ए क्यूब के लिए सबसे पहले आपको ए स्क्वायर निकालना पड़ेगा। क्या निकालना पड़ेगा, ए स्क्वायर। फिर उस ए स्क्वायर को किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ए से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ए से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। मल्टीप्लाई करना मैंने सिखा दिया आपको। और आपको क्या करना है, ए क्यूब निकालने के लिए ए स्क्वायर निकालना है, ए स्क्वायर को किससे मल्टीप्लाई करोगे, ए से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा, ए क्यूब आ जाएगा। कभी कभी क्या क्वेश्चन क्या पूछ लेता है, A square minus three A plus four I ऐसे दे दिया, और कोई मैट्रिक्स दे दी ए बराबर टू वन वन टू, या थ्री इंटू थ्री क्रम की मैट्रिक्स भी दे सकता है यहाँ पर। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ए स्क्वायर निकालना है, मतलब इस मैट्रिक्स को इसी से क्या कर देना है, मल्टीप्लाई कर देना है। तो क्या आ जाएगा अपने पास, ए स्क्वायर आ गया। ए स्क्वायर कर, निकालने के बाद में इस मैट्रिक्स को किससे मल्टीप्लाई करोगे दोस्तों, इस मैट्रिक्स को, ए मैट्रिक्स को तीन से मल्टीप्लाई करना। प्रत्येक अवयव को क्या किससे मल्टीप्लाई करोगे, तीन से मल्टीप्लाई करोगे, क्या आ जाएगा, थ्री ए आ जाएगा। फिर है फोर आई आ गया ना वो क्वेश्चन में मैंने जो पहले बताया था। फोर आई का क्या करोगे, ये मैट्रिक्स कौन से क्रम की है, टू इंटू टू क्रम की मैट्रिक्स है, तो अपने को आई मैट्रिक्स भी किसकी बनानी है, टू इंटू टू क्रम की मैट्रिक्स बनानी है। तो वन वन जीरो जीरो। अब इसका क्या निकालना है, फोर आई निकालना है, तो किससे मल्टीप्लाई करोगे, फोर से मल्टीप्लाई कर दोगे। ये तीनों मान आ गए, ए स्क्वायर निकाल लिया, इस एक मैट्रिक्स को ए से मल्टीप्लाई किया, फोर ए स्क्वायर आ गया, इसके बाद में थ्री ए भी आ गया, इसके बाद में क्या आ गया, फोर आई भी आ गया, सही। अब इसके बाद में आपको क्या कर देना है, इसको बाद में आपको कैलकुलेशन कर देनी है। क्या कर देनी है, कैलकुलेशन कर देनी है। अब देखिए दोस्तों, कैलकुलेशन में क्या होती है, कभी-कभी गड़बड़ हो जाती है कि आप है ना पहले तो माइनस करोगे, पहले प्लस करोगे। तो आप अगर थ्री आ जाए, थ्री ए मान लो ये आ रहा है, यहाँ पर क्या आ रहा है, सिक्स थ्री थ्री सिक्स, ये आ गया दोस्तों, सही, ये आ गया। और ए स्क्वायर आप निकाल के देख लेना क्या आ रहा है। अब आपको क्या कर देना है, यहाँ पर तो प्लस का चिन्ह लगा देना, यहाँ पर क्या कर देना, प्लस का चिन्ह लगा देना, और यहाँ पर सभी को किससे मल्टीप्लाई कर देना, माइनस से मल्टीप्लाई कर देना। क्या कर देना, माइनस से मल्टीप्लाई कर देना। क्या कर दोगे दोस्तों, माइनस से क्या कर दोगे, मल्टीप्लाई कर दोगे। इससे अपनी कैलकुलेशन क्या हो जाती है, ईजी हो जाती है। जो मैंने सिद्ध करने वाला क्वेश्चन बता रखा है पहले क्लास में, वो इसी प्रकार से बता रखा है कैलकुलेशन को ईजी करके। आई होप आपको समझ में आया होगा कि अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो अपने को क्या करना है। फोर आई मैंने समझा ही दिया, फोर आई क्या है, थ्री ए निकालना है, ए मैट्रिक्स के प्रत्येक अवयव को तीन से मल्टीप्लाई कर दोगे, इसके बाद में जो मैट्रिक्स प्राप्त होगी वो क्या होगी, थ्री होगी। और जो ए स्क्वायर मतलब ए मैट्रिक्स को कैसे मल्टीप्लाई करना है दोस्तों, ए मैट्रिक्स से ही मल्टीप्लाई करना है। अब इसके बाद में चर्चा करते हैं दोस्तों, ये आपको समझ में आया होगा। अगर किसी को डिटेल से पढ़ना है तो वो अपनी क्लास पे जाके, प्लेलिस्ट पे जाके क्लास देख सकते हो। और आपको शायद डिटेल से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैंने जो पढ़ाया है यहाँ पर जो बता रहा हूँ यही क्वेश्चन आपको पूछ रहे हैं एग्जाम में, एग्जाम में यही क्वेश्चन पूछ रहे हैं आपको। और इसके बाद में अपन चर्चा करते हैं दोस्तों, कभी-कभी क्या पूछता है, ऐसी कोई मैट्रिक्स दे दी एक दो एक दो, Matrix है। Matrix का कैसे पता चलेगा, ब्रैकेट में आ रही है, सही, ब्रैकेट में आ रही है तो Matrix है। इसका पूछ लिया मान ज्ञात कीजिए। क्या पूछ लिया दोस्तों, मान ज्ञात कीजिए। क्या पूछ लिया, मान ज्ञात कीजिए। तो आपको क्या करना है दोस्तों, इसका मान ज्ञात करने के लिए क्या करना है, मुख्य विकर्ण, मुख्य विकर्ण कौन सा होता है, ये। सहायक विकर्ण कौन सा होता है, ये वाला। तो मुख्य विकर्ण का मल्टीप्लाई करके एक इंटू दो माइनस सहायक विकर्ण का मल्टीप्लाई करके घटा दो, एक इंटू दो, दो माइनस दो बराबर जीरो। इस Matrix का मान क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, चार दो एक तीन, इसका निकालिए मुख्य विकर्ण का मल्टीप्लाई करके सहायक विकर्ण में से क्या कर, सहायक विकर्ण क्या कर दो, घटा दो। चार इंटू दो माइनस एक इंटू तीन क्या हो जाएगा, आठ माइनस तीन क्या हो जाएगा, पाँच। ये अपना क्या हो गया दोस्तों, ये अपना Matrix का मान निकालना आ गया। अगर आपको कुछ भी नहीं दे, Matrix दे दी और मान ज्ञात कीजिए, टू इंटू टू क्रम का बताया, थ्री इंटू थ्री क्रम का मैं बता दूंगा अभी। तो आपको क्या कर देना है, इसका क्या निकाल दोगे, मान निकाल दोगे। इसके बाद में है, इसके बाद में आपको कभी-कभी क्या दे देता है, ऐसे दे देगा, उसमें क्या नहीं होगा, ब्रैकेट नहीं होगा, बस दो खड़ी लाइनें होगी, एक दो तीन चार, सही। इसका आपको पूछे कि या तो ऐसे पूछ ले कि ए डिटर्मिनेंट ज्ञात कीजिए, या आपको ऐसे ही कह दे कि मान ज्ञात कीजिए। सारणिक, इसको क्या बोलते हैं, इन चिन्ह को भी बोलते हैं सारणिक। क्या बोलते हैं दोस्तों, सारणिक। तो आपको इसका अगर मान ज्ञात करने के लिए बोलते तो आपको वही चीज़ करनी है जो Matrix का मान में पूछी, मान में बताई थी कि इसका क्या निकाल देना है, मान निकाल देना है। One into four minus three into two क्या हो जाएगा, फोर माइनस सिक्स क्या हो जाएगा, माइनस टू क्या हो जाएगा दोस्तों, माइनस टू। आपको सारणिक का मान और उसका Matrix का मान निकालना आया होगा शायद। अब इसके बाद में अपन चर्चा करते हैं थ्री इंटू थ्री क्रम की Matrix का। मतलब क्या करना है, अगर Matrix या सारणिक का मान पूछ लेना, आपको मान ज्ञात करना, तो आप क्या करोगे, मुख्य विकर्ण का मल्टीप्लाई करके सहायक विकर्ण की मल्टीप्लाई को क्या कर देना, घटा देना, वो आपका क्या हो जाएगा, मान निकल जाएगा। इसके बाद में अपन चर्चा करते हैं थ्री इंटू थ्री क्रम की Matrix की। देखिए दोस्तों, क्वेश्चन दिया होगा एक दो तीन चार पाँच छः एक दो तीन, एक तो ये दे देगा आपको, क्या दे देगा, ये दे देगा, और इसके बाद में एक क्या देगा, ये दे देगा, एक दो तीन चार पाँच एक एक दो तीन, ये दे दिया। इसमें आपको या तो पूछ ले ए डिटर्मिनेट, या सीधा सा पूछ ले मान ज्ञात कीजिए, या इसका भी क्या पूछ ले, मान पूछ ले, या ए डिटर्मिनेट पूछ ले, ये चीज़ें पूछ सकता है। तो ये दोनों ही क्या होगा, सेम तरीके से निकालना है अपने को, मान या ए डिटर्मिनेट और मान या ए डिटर्मिनेट। बस फर्क कितना है, इसको क्या बोलते हैं, इसको मैट्रिक्स बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, सारणिक बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों, सारणिक बोलते हैं, सही। इसके बाद में कभी-कभी क्या पूछता है, सहखंडज पूछ लेता है इनका। क्या पूछता है, सहखंडज। तो जो ए इनवर्स का मैंने क्वेश्चन करा रखा है उसमें मैंने सभी को बता रखा है कि सहखंडज कैसे निकालते हैं, वो मैं बता दूंगा एक अवयव का निकाल के। सब पहले अपन चर्चा करते हैं, ये एग्जाम्पल ले, ये ले, दोनों सेम ही बात है। क्या निकालना है अपने को, ए डिटर्मिनेट मतलब सारणिक निकालना है, या सारणिक का क्या निकालना है, इस मैट्रिक्स का क्या निकालना है, इस सारणी का क्या निकालना है, मान निकालना है, या इस मैट्रिक्स का क्या निकालना है, मान निकालना है। आपको दोनों में सेम ही प्रोसेस रहेगी। क्या रहेगी, सेम प्रोसेस रहेगी। मैंने सारणिक निकालना वैसे पहले बता रखा है पहले वाली क्लास में, किसमें, जो बीएससी वाली जो प्लेलिस्ट बनी हुई है उस पर पर अपन दोबारा से चर्चा करते हैं। सबसे पहले क्या करते हैं, सबसे पहले अपने को देते हैं कि इस मैट्रिक्स का क्या निकालिए, सारणिक निकालिए, मान निकालिए। तो क्या करते हैं, दोनों में से सबसे पहले एक लाइन का क्या कर लेंगे, चूज कर लेंगे। सारणिक निकालने से पहले, ए डिटर्मिनेट निकालने से पहले अपने को क्या करना है, इनका मान निकालने से पहले एक लाइन का मान निकालने के लिए, ए डिटर्मिनेट निकालने के लिए एक लाइन का पंक्ति का क्या, सॉरी रो का चयन करते हैं। किसका चयन करते हैं, रो का चयन करते हैं। जैसे मैंने इसकी पहली रो का क्या कर लिया, चयन कर लिया। पहली रो का चयन करने के लिए सबसे पहले मैं क्या करूंगा, सबसे पहले मैं एक चूज करूंगा, एक कर लिया। ए इलेवन लिखना है सबसे पहले, क्या लिखोगे, ए इलेवन लिखोगे। क्या लिखोगे दोस्तों, ए इलेवन लिखोगे। तो आप ए इलेवन लिखो सबसे पहले, ए इलेवन लिख लिया वन, सही। अब इसका सारणिक निकालने के लिए, मान निकालने के लिए सबसे पहले अपन ने क्या की, रो का चयन किया। रो का चयन करने के बाद में ए इलेवन को लिख लिया। अब क्या करना है, ए इलेवन जिस पंक्ति और जिस स्तंभ में आ रहा है उसको छोड़ दो और बाकी सभी अवयव उतार लो। ए इलेवन पहली पंक्ति में आ रहा है, पहले स्तंभ में आ रहा है, इनको छोड़ दो, बाकी लिख लो पाँच दो छः तीन।
सही, ये कर लिया। इसके बाद में क्या करना है, माइनस का चिन्ह लगाना है। किसका लगाना है, माइनस का। वैसे तो किसका आता है, प्लस का चिन्ह आता है। किसका चिन्ह आता है दोस्तों, प्लस का चिन्ह आता है। माइनस का चिन्ह क्यों लगाते हैं, क्योंकि एक चीज़ का ध्यान रखना आप, जैसे मान लो ए इलेवन है, ए इलेवन में आप किसका ऐड करोगे, पंक्तियों की संख्या और स्तंभों की संख्या का क्या करना, ऐड करना। अगर सम आ रही है, सम आ रही है तो किसका चिन्ह लगाते हैं, प्लस का लगाते हैं। अगर विषम आ रही है तो माइनस का चिन्ह लगाते हैं। अब ए इलेवन में तो क्या था, ए इलेवन में तो प्लस था। क्यों था, क्योंकि वन प्लस वन सम था, सम था तो प्लस आया। अब ए ट्वेल्व में कीजिए, ए ट्वेल्व में करोगे तो वन प्लस टू क्या आ गया, थ्री। थ्री क्या है, विषम, तो चिन्ह किसका आएगा, माइनस का। ऐसे एक तो माइनस का इसमें आता है, एक इस ए ट्वेंटी वन में आता है, एक इसमें आएगा ए ट्वेंटी थ्री में आएगा, एक थर्टी टू में आएगा, ए थर्टी टू में आएगा, इनमें माइनस का चिन्ह आता है। तो वैसे तो यहाँ पर क्या आता है, माइनस प्लस का चिन्ह आता है, पर माइनस क्यों लगाते हैं, क्योंकि ए ट्वेल्व के साथ किसका चिन्ह रहता है, ए ट्वेल्व के साथ माइनस का चिन्ह रहता है। ये भी बता दिया मैंने क्यों रहता है, क्यों रहता है, क्योंकि ये क्या है, विषम है। तो अपन प्लस को बाद में माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो वैसे भी माइनस होगा, तो अपन क्या कर लेंगे दोस्तों, अपन कर लेंगे माइनस। क्या कर लेंगे दोस्तों, माइनस कर लेंगे। अब लिखिए आप ए ट्वेल्व, क्या लिखोगे, ए ट्वेल्व। ए ट्वेल्व क्या है, चार, चार को बाहर लिख दो। अब ए ट्वेल्व जिस पंक्ति और जिस स्तंभ में आ रहा है उसको छोड़ दो और बाकी लिख लो। ए ट्वेल्व पहली पंक्ति में आ रहा है, दूसरे स्तंभ में आ रहा है, क्या बच रहा है, दो तीन दो तीन दो तीन दो तीन। फिर किसका चिन्ह लगाओगे, प्लस का। अब क्या लिखना है, ए थर्टीन। ए थर्टीन क्या है, वन। इसके बाद में है ए थर्टीन पहली पंक्ति में आ रहा है, तीसरे स्तंभ में आ रहा है, बाकी जो आ रहा है वो लिख लो, दो तीन पाँच छः। अब अपन ने क्या किया, सबसे पहले एक पंक्ति का चूज किया, पंक्ति का चूज कर लिया। इसके बाद में अपन ने क्या किया, एट इलेवन लिखा। ए इलेवन लिखने के बाद में जो चार अवयव बच रहे हैं उनको क्या लिखा, मैं ब्रैकेट में लिखा, सारणी के रूप में लिख लिया। जो चार अवयव बचे जिस पंक्ति में आ रहा है, जिस स्तंभ में आ रहा है उसको छोड़ दिया। इसके बाद में माइनस का चिन्ह लगाकर ए ट्वेल्व को लिख लिया। ए ट्वेल्व जिस पंक्ति और जिस स्तंभ में आ रहा है उसको छोड़ दिया और बाकी को सभी को लिख लिया। फिर ए थर्टीन लिखा, ए थर्टीन जिस पंक्ति और जिस स्तंभ में आ रहा है उसको छोड़ दिया और बाकी को लिख लिया। इतना आप सभी को समझ में आया होगा दोस्तों। अगर आपको समझ में नहीं आया तो एक बार क्लास को रिवर्स करके एक बार दोबारा से देख लेना, आसानी से समझ में आ जाएगा। इसके बाद में है दोस्तों इसकी कैलकुलेशन करनी है। जो चीज़ अपन को छोड़नी थी वो छोड़ दी, लिखनी थी वो लिख ली। अब इसके बाद में क्या करना है, कैलकुलेशन करना है। एक को रखो, मैंने क्या कहा था, अगर ऐसा दे दे आपको तो क्या करना है, मुख्य विकर्ण का मल्टीप्लाई करके क्या करना है, सहायक विकर्ण को क्या करना है, घटाना है। तो आप क्या करोगे, पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह माइनस छः दूनी बारह, बीच में चिन्ह किसका रहेगा इनमें, माइनस का। किसका रहेगा दोस्तों, माइनस का। माइनस चार, दो तिया छः, सॉरी दो इंटू तीन, डायरेक्ट ही लिख लेता हूँ, छः माइनस छः प्लस वन आ जाएगा। इसके बाद में है छः दूनी बारह, पाँच तीन पंद्रह। इसके बाद में देखिए वन, यहाँ पर बारह, पंद्रह में से बारह जाएगा तो क्या होगा, पंद्रह में से बारह जाएगा तो तीन बचेगा। तीन को वन से मल्टीप्लाई करोगे तो वन इंटू थ्री आ जाएगा, वन इंटू थ्री माइनस चार है यहाँ पर, छः माइनस छः जीरो आएगा। जीरो को चार से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, जीरो ही आएगा, पर नेक्स्ट प्रोसेस में लिख लेंगे। इसके बाद में प्लस वन, बारह में पंद्रह में से बारह जाएंगे तो क्या बचेगा, माइनस का थ्री, माइनस का थ्री को वन से मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस का थ्री आएगा। अब इसके बाद में थ्री माइनस, यहाँ पर जीरो हो जाएगा, यहाँ पर थ्री हो जाएगा, तो क्या बच रहा है, जीरो। इस मैट्रिक्स का मान क्या आया दोस्तों, जीरो आया। अगर ऐसा आपको इसमें पूछता, इस चीज में पूछता कि सारणी का मान ज्ञात कीजिए, या आपको पूछता ए डिटर्मिनेट ज्ञात कीजिए, सारणी का मान ज्ञात कीजिए, मैट्रिक्स का मान ज्ञात कीजिए, तो थ्री इंटू थ्री क्रम में यही प्रोसेस रहेगी। टू इंटू टू क्रम की मैट्रिक्स में तो क्या होता है, डायरेक्ट निकाल देते हैं। कैसे निकालते हैं, डायरेक्ट की मुख्य विकर्ण का मल्टीप्लाई करके सहायक विकर्ण को घटा दिया। और इसमें क्या करते हैं, इसमें करते हैं दोस्तों, एक पहले रो का चयन करते हैं, रो में ए इलेवन लेते हैं, ए इलेवन जिस पंक्ति और जिस स्तंभ में आ रहा है उसको छोड़ देते हैं, बाकी ऐसा का ऐसा लिख लेते हैं चारों अवयव। फिर इसके बाद में माइनस का चिन्ह लगाते हैं फोर, और फिर ए ट्वेल्व आ गया ये, फिर जिस पंक्ति और जिस स्तंभ में आ रहा है उसको छोड़ दिया और बाकी को लिख लिया। फिर ए थर्टीन, ए थर्टीन जिस पंक्ति और जिस स्तंभ में आ रहा है उसको छोड़ दिया और बाकी को लिख लिया। इसके बाद में कैलकुलेशन करके अपने जो आंसर आते हैं वही क्या होता है, मैट्रिक्स का मान होता है, सारणी का मान होता है, ए मोड होता है। इतना आपको दोस्तों सभी को समझ में आया होगा ए डिटर्मिनेट तक, सभी को समझ में तो आ गया ना ए मोड ए डिटर्मिनेट जो मैंने बताया वो वो मैंने मैं, वैसे उसमें भी बता रखा है, जो ए इनवर्स की क्लास करवाई है वो शायद अभी तक डली नहीं, चैनल पर आई नहीं, वो आ जाएगी जल्दी, उसमें से देख लेना अगर समझ में नहीं आया हो तो वैसे समझ में आ जाएगा। एक बार और रिवर्स करके आप इस क्लास को ले लेना, क्योंकि ये चीज़ दो ए डिटर्मिनेट निकालते हैं, ए का सारणिक निकालते हैं, वो अपने को किस में चाहिए, वो अपने को ए इनवर्स में भी चाहिए। अपन ने सभी क्वेश्चनों की क्या कर ली दोस्तों, सभी क्वेश्चनों की चर्चा कर ली। अब अपन चर्चा करते हैं किसकी, ए इनवर्स की। किसकी चर्चा करते हैं दोस्तों, ए इनवर्स की चर्चा करते हैं। वैसे अपन ने सभी क्वेश्चनों की क्या कर ली, चर्चा कर ली। अब किसकी चर्चा करते हैं, ए इनवर्स की करते हैं। तो ए इनवर्स में चार स्टेप होती है। क्या स्टेप होती है, चारों स्टेप पहले देखिए दोस्तों। पहली स्टेप क्या होती है, अपने को ए डिटर्मिनेट निकालना होता है। क्या निकालना होता है दोस्तों, ए डिटर्मिनेट निकालना होता है। ए डिटर्मिनेट के बाद में दूसरी स्टेप है, दूसरी स्टेप क्या है, सहखंडज मैट्रिक्स। सहखंडज मैट्रिक्स निकालनी होती है।
सेकंडज Matrix निकाल दी। इसके बाद में है तीसरा, तीसरे में अपने को एडजॉइंट ऑफ ए निकालना होता है या ए टी, मतलब जो अपने को सेकंडज Matrix प्राप्त होगी इसका अपने को क्या निकालना है, ट्रांसपोज निकालना है। क्या ट्रांसपोज का मतलब आपको सभी को समझ में आया होगा, पंक्तियों को किस में चेंज कर देते हैं, स्तंभों में चेंज करते हैं। फिर चौथी प्रोसेस है ए इनवर्स का फॉर्मूला लगा देते हैं। ए इनवर्स का फॉर्मूला क्या होता है, एडजॉइंट ऑफ ए, इसको क्या बोलते हैं, एडजॉइंट ऑफ ए भी बोलते हैं, सही। एडजॉइंट ऑफ ए में किसका भाग दे देते हैं, ए डिटर्मिनेट का। किसका भाग दे देते हैं दोस्तों, ए डिटर्मिनेट का भाग दे देते हैं। ए डिटर्मिनेट अपन कौन से में निकाल लेते हैं, पहली स्टेप में। सेकंड Matrix निकाली, उसका अपन ट्रांसपोज कर देंगे तो वो क्या हो जाएगा, एडजॉइंट ऑफ ए हो जाएगा। एडजॉइंट ऑफ ए में किसका भाग दे देंगे, ए मोड का भाग दे देंगे। ए मोड का पूरे का भाग न देकर ऐसे मान लो एडजॉइंट ऑफ ए की Matrix प्राप्त हो रही है तो आपको क्या कर देना है, जैसे मान लो दो आ गया, ए मोड का मान क्या आ रहा है दो, तो आपको यहीं तक लिख के छोड़ देना है, ना कि प्रत्येक अवयव में दो का भाग देना है। इतना आपको समझ में आया होगा। ए डिटर्मिनेट निकालना मैंने सिखा दिया, सही। इसके बाद में है सेकंडज Matrix. सेकंडज Matrix अभी बता देंगे कि सेकंडज अवयव कैसे निकालते हैं प्रत्येक अवयव का। इसके बाद में है ट्रांसपोज। ट्रांसपोज निकालना सिखा दिया। ए इनवर्स, ए इनवर्स निकालने के लिए ये फॉर्मूला है। अगर आपको पूरा संपूर्ण तरीके से दोबारा से डिटेल से ए इनवर्स सीखना है तो आप हमारी क्लास ले सकते हो। आज शाम को तो नहीं, पर कल सुबह तक आपकी क्या डल जाएगी, ए इनवर्स की क्लास डल जाएगी। और वैसे यहाँ पर भी समझ में आ गया होगा आपको कि कैसे निकालना है ए इनवर्स। अब अपन ने अपन ने इसकी भी चर्चा कर ली, ए मोड निकालने की कर ली, सॉरी ए डिटर्मिनेट निकालने की कर ली, सेकंडज Matrix निकालने की कर ली, ट्रांसपोज निकालने की कर ली, ए इनवर्स इसकी रह गई। सेकंडज Matrix कैसे निकालते हैं, देखिए दोस्तों, घबराने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है। आज Matrix का हो गया, अब कल अपन चर्चा करते हैं दूसरे टॉपिक पर चर्चा करेंगे। आप कमेंट बॉक्स में पहले बता सकते हो कि पहले किस टॉपिक पर अपन चर्चा करें। अब जैसे मान लो ये Matrix देखिए, एक दो तीन, एक दो तीन, तीन दो एक, ये कोई Matrix दे रखी है। इसका अपने को क्या निकालना है, सेकंडज Matrix निकालना है। क्या निकालना है दोस्तों, सेकंडज Matrix निकालना है। सेकंडज Matrix निकालने के लिए जैसे मान लो आप ए ग्यारह, ए ग्यारह क्या है, एक का सहखंडज, इसका क्या निकालना है, सहखंडज निकालना है। क्या निकालना है दोस्तों, सहखंडज निकालना है। इसका सहखंडज निकालने के लिए अपने को क्या करना पड़ेगा दोस्तों, जैसे मान लो एक है, एक का क्या निकाल रहे हैं, सेकंडज निकाल रहे हैं। ए इलेवन का क्या निकाल रहे हैं दोस्तों, सेकंडज निकाल रहे हैं। तो ए इलेवन का सेकंडज निकालने के लिए सबसे पहले क्या करना है, ए इलेवन जिस पंक्ति और जिस स्तंभ में आ रहा है उसको छोड़ दो, बाकी को सभी को क्या कर लो, लिख लो। किसको, अब देखो ए इलेवन पहली पंक्ति में आ रहा है छोड़ दिया, पहले स्तंभ में आ रहा है छोड़ दिया। इसके बाद में चार अवयव बच रहे हैं, दो दो, दो दो तीन एक, सही। अब ये अपन ने लिख लिया। अगर यहाँ पर मान लो ये ए इलेवन तो क्या है, सम है, सम है, सम है मतलब प्लस का चिन्ह आएगा। अगर मान लो यहाँ पर विषम होता तो क्या करते, बाहर चिन्ह किसका लगाते, माइनस का लगाते, पर यहाँ पर तो क्या है, सम है। अब क्या करोगे नेक्स्ट प्रोसेस में, नेक्स्ट प्रोसेस में करना है वही। यहाँ पर तो क्या है, ए मोड, ए डिटरमिनेंट निकालने के लिए अपन क्या करते थे, बाहर क्या लगाते थे, जैसे ए इलेवन लिख रहे हैं तो ए इलेवन को बाहर लिखते, पर यहाँ पर ये गलती मत कर देना आप। आपको क्या लिखना है, डायरेक्ट ए इलेवन जिस पंक्ति और जिस सिस्टम में आ रहा है उसको छोड़ दो, और बाकी जो चार अवयव बच रहे हैं ओनली उनको लिखना है। और अगर सम और विषम हो, सम के लिए तो प्लस का चिन्ह रहेगा बाहर, और अगर विषम हो तो माइनस का चिन्ह रहेगा। अब देखिए दोस्तों, इसकी कैलकुलेशन कीजिए, मुख्य विकर्ण का मल्टीप्लाई करके सहायक विकर्ण का घटा दो, दो माइनस छः क्या बच जाएगा, माइनस का चार बच जाएगा। अब ए इलेवन का क्या आ गया, माइनस का चार आ गया। अब ऐसे अपने को पूरों का निकालना है, ए इलेवन का निकालो, फिर ए ट्वेल्व का निकालो, ए थर्टीन का निकालो, ए ट्वेंटी वन का निकालो, ए ट्वेंटी टू का, A twenty three, A twenty, A thirty one, A thirty two, A thirty three. अब मैंने माइनस का कौन कौन सा बताया, एक तो इसमें लगाना है ऐसे बाहर, मतलब जैसे मान लो ए ट्वेल्व जिस पंक्ति और जिस सिस्टम में आ रहा है उसके बाहर किसका चिन्ह लगाना है, माइनस का लगाना है। क्यों लगाना है, क्योंकि ए इलेवन जिस ए ट्वेल्व जिस पंक्ति और जिस सिस्टम में आ रहा है उसको छोड़ दोगे, इसके बाद में माइनस का चिन्ह लगाओगे। क्यों लगाओगे, क्योंकि ए ट्वेल्व है, वन प्लस टू मतलब क्या है, विषम, विषम है तो चिन्ह किसका आता है, माइनस का, इसलिए अपन क्या लगाएंगे, बाहर माइनस का लगाएंगे। एक तो ए ट्वेल्व आएगा माइनस का, एक ए ट्वेंटी वन आएगा, ए ट्वेंटी वन कैसे आएगा, टू प्लस वन थ्री आ जाएगा, यहाँ पर एक ये आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, A twenty three, two plus three क्या हो जाएगा, फाइव, फाइव क्या है, विषम। इसके बाद में एक हो जाएगा ए थर्टी टू, ये भी किसका आएगा, माइनस का, मतलब ये कर रहे हो ना तो इसके बाहर चिन्ह किसका आएगा, माइनस का आएगा। अब जैसे अपन एक ए थर्टी टू लेते हैं, ए थर्टी टू ले लो, ए थर्टी टू किसका है, थ्री, थ्री का सेकंडस, थ्री का सेकंडस निकालोगे, जिस पंक्ति और जिस स्तंभ में आ रहा है उसको छोड़ दो। कौन सी पंक्ति में आ रहा है, पहले तो दूसरी स्तंभ में आ रहा है, तीसरी केस में आ रहा है, पंक्ति में आ रहा है, एक दो तीन दो, एक दो तीन दो, सॉरी यहाँ पर मैट्रिक्स का साइन नहीं रहता, यहाँ पर रहता है सारणी का साइन। बाहर चिन्ह किसका रहेगा, माइनस का। क्यों रहा, क्योंकि विषम है। बाहर चिन्ह माइनस का, टू माइनस सिक्स क्या हो जाएगा, यहाँ पर भी माइनस चार हो गया, पर बाहर चिन्ह किसका है, माइनस का, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, और चार किसका आ जाएगा, प्लस का, किसका आ जाएगा दोस्तों, चार, मतलब इसका क्या आ गया, चार। ये मैंने सम का निकालना, सम का एडजॉइंट मतलब ये सेकंडेज निकालना भी सिखा दिया और विषम का निकालना भी सिखा दिया। ऐसे ही आप पूरी मैट्रिक्स का क्या निकाल सकते हो, सेकंडज मैट्रिक्स निकाल सकते हो। सेकंडज मैट्रिक्स निकाल लोगे, ऐसे आपको प्राप्त हो जाएगी, जो ऐसे प्राप्त हो रही है वो वैसे प्राप्त हो जाएगी, सही। इसके बाद में सेकंडज अपने को यहाँ पर लिख देना है मैट्रिक्स में। इसके बाद में इसका ए ट्रांसपोज निकालना है, क्या निकालोगे, ए ट्रांसपोज, तो अपने को एडजॉइंट ऑफ ए प्राप्त हो जाएगा। एडजॉइंट ऑफ ए में किसका भाग दो दोगे, ए डिटर्मिनेट का, तो अपने को क्या प्राप्त हो जाएगा, ए इनवर्स प्राप्त हो जाएगा। साथियों आज अपन ने किसकी चर्चा की, मैट्रिक्स से संपूर्ण जो क्वेश्चन आने वाले हैं एग्जाम की दृष्टि से आए हुए हैं उन सभी पर चर्चा की है। आपके छोटे क्वेश्चन आने की ज़्यादा संभावना रहती है, बड़े क्वेश्चन कौन सा आता है, ए इनवर्स का आता है। तो आप छोटे क्वेश्चनों पर थोड़ा ज़्यादा फोकस करना, बड़े क्वेश्चन तो अपने आप अपने को आ ही जाते हैं। जैसे ए इनवर्स तो लगभग सभी को आता ही होगा, अगर नहीं भी आता है तो आप मैं क्लास डाल दूंगा कल सुबह तक, आप उसको क्लास को विजिट करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। कल वाली क्लास को भी आपने शेयर नहीं की। और किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम आती है आपको सेमेस्टर में किसी भी सब्जेक्ट में, तो आप इन नंबरों पे कॉल मैसेज कुछ भी करके बता सकते हो। वापस से रिपीट कर रहा हूँ मैं नंबर छियानवे बहत्तर तिरसठ अड़तालीस पैंतालीस। ठीक है दोस्तों, अब मिलते हैं अपन नेक्स्ट क्लास में, जल्दी नेक्स्ट क्लास डालेंगे। आप इन क्लासों को विजिट करते रहिए, शेयर करती रहिए। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।